हेलो गाइस, आज हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं ब्रेड के बहुत ही टेस्टी गुलाब जामुन, जो हम बहुत ही सिंपल तरीके से बनाएँगे। इसे हम बिना सोडे डाले ही बहुत सॉफ्ट और नरम बना के तैयार करेंगे। Bread Gulab Jamun बनाने के लिए सबसे पहले हम ब्रेड ले लेंगे। इसके जो किनारे हैं ब्राउन कलर के, उसको हम काट लेंगे। सभी ब्रेड को इसी तरह से कट कर लेंगे। अगर हम किनारे नहीं काटेंगे तो गुलाब जामुन फट जाएँगे। अब ब्रेड के हम छोटे छोटे टुकड़े करेंगे और फिर मिक्सी के जार में डाल के इसका हम ब्रेड क्रम बना लेंगे। ये ब्रेड के गुलाब जामुन बहुत ही कम बजट में बन के तैयार हो जाते हैं। अब जार में डाल के हम इसका ब्रेड क्रम बना लेंगे। अब ब्रेड क्रम को हम प्लेट में निकाल लेते हैं। अब इसका हम डो बनाएँगे। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा दूध डाल के हल्के हाथों से हम एक नरम डो बना के तैयार करेंगे। मैंने इसमें एक चम्मच देसी घी डाला है, जो वीडियो स्किप हो गई। हमें इस क्रम में जितनी भी दूध की ज़रूरत पड़ेगी थोड़ा थोड़ा तो इसमें हम डालते जाएँगे। अगर हम ब्रेड क्रम में दूध को जितना औटा के गाढ़ा डालेंगे, उतना ही गुलाब जामुन टेस्टी बन के तैयार होंगे। हमें डो को ज़्यादा चिकना नहीं करना है, थोड़ा ही चिकना करना है। अब हम गुलाब जामुन बना के तैयार कर लेंगे। इस तरह से हम बनाएँगे गुलाब जामुन, ना ज़्यादा छोटे ना ज़्यादा बड़े। अब ये हमारे सभी गुलाब जामुन बन के तैयार हैं। अब इसे हम फ्राई कर लेंगे। मैंने इसमें सोडा बिल्कुल नहीं डाला है। हम बिना सोडा के बना के एकदम नरम मुलायम तैयार करेंगे गुलाब जामुन। पहले तेल को बहुत अच्छी तरह से गर्म होने दें, फिर गैस की आंच मीडियम कर दे, फिर मीडियम आंच पर इसे हमें फ्राई करना है गुलाब जामुनों को। हमें इसे लगातार चलाते हुए फ्राई करना है। लगातार चलाते हुए फ्राई करेंगे, चारों तरफ से बहुत अच्छी तरह से सिक जाएँगी, नहीं तो कहीं से सिकेंगी और कहीं से नहीं सिकेंगी। दस मिनट लगे हमें गुलाब जामुन को धीरे धीरे फ्राई करते हुए। देखिए कितनी अच्छी गुलाब जामुन बन के तैयार हुई है और कहीं से फटी भी नहीं है। अब इसे हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में। अब सभी गुलाब जामुन को हम ऐसे ही फ्राई कर लेंगे। अब इसके लिए हम एक चाशनी बना के तैयार कर लेंगे। गुलाब जामुन की चाशनी बनाने के लिए हम चौड़ा सा बर्तन ले लेंगे। एक कटोरी हम इसमें शक्कर डालेंगे तो एक ही कटोरी हम इसमें पानी डालेंगे। दो इलायची फोड़ के डाल देंगे। अब इसे हम शक्कर घुले तक इसे हम चलाते रहेंगे। हमें चाशनी को चिपचिप रखना है, ज़्यादा गाढ़ी नहीं बनाना है। अब ये चाशनी बन के तैयार है, हम गैस बंद कर देते हैं और इसे थोड़ी सी ठंडी होने देते हैं। चलिए चाशनी थोड़ी ठंडी हो गई, अब हम इसमें गुलाब जामुन डाल देते हैं।
अब गुलाब जामुन को हम चाशनी में एक घंटा ढक के रख देंगे। एक घंटा हो गया चाशनी में डूबे हुए गुलाब जामुन को। देखिए कितने फूल के कितने बड़े हो गए गुलाब जामुन और देखने में भी कितने टेस्टी दिख रहे हैं। अब हम आपको तोड़ के दिखाते चम्मच से। देखिए कितने सॉफ्ट और नरम बन के तैयार हुए हैं गुलाब जामुन। इसी तरह से आप लोग भी ज़रूर ट्राई करके देखना गुलाब जामुन। ये बहुत ही आसानी से गुलाब जामुन बनकर तैयार हो जाते हैं। उम्मीद है ये मेरी रेसिपी आप लोगों को ज़रूर पसंद आएंगी। अगर ये रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक और नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना।